नमस्कार, Evening News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कीर्ति अरोड़ा। चलिए खबरों के सिलसिले को शुरू करते हैं। संसद के आज दोनों सदनों में मॉनसून सत्र की शुरुआत हंगामेदार रही, जिसके चलते दोनों सदनों की कार्रवाई कल तक के लिए स्थगित कर दी गई है। सदन में मणिपुर हिंसा और मणिपुर की दो महिलाओं के वीडियो को लेकर जबरदस्त हंगामा हुआ। इससे पहले भी दोनों सदनों की कार्रवाई को दो बजे तक के लिए स्थगित किया गया था। सदन शुरू होने से पहले पीएम मोदी ने सभी सांसदों को से जनहित में सदन की कार्रवाई चलाने की बात कही थी। आज लोकसभा में आम आदमी पार्टी के सुशील कुमार रिंकू ने लोकसभा में सांसद सदस्यों के रूप में शपथ ली है। आपको बता दें कि आज लोकसभा में आम आदमी पार्टी की Entry हो गई है। गौरतलब है कि राज्यसभा में तो आम आदमी पार्टी के कई सांसद हैं। Bhagwantn mann के मुख्यमंत्री बनने के बाद लोकसभा में कोई भी सांसद आपका नहीं था। इस उपलक्ष्य पर सुशील रिंकू को सीएम Bhagwantn mann ने बधाई दी है।
ਮੈਂ ਸੁਸ਼ੀਲ ਕੁਮਾਰ ਰਿੰਕੂ, ਜੋ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਚੁਣਿਆ ਗਿਆ ਹਾਂ, ਈਸ਼ਵਰ ਦੀ ਸਹੁੰ ਖਾਂਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕਾਨੂੰਨ ਰਾਹੀਂ ਸਥਾਪਿਤ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਪ੍ਰਤੀ ਸੱਚੀ ਸ਼ਰਧਾ ਅਤੇ ਨਿਸ਼ਠਾ ਰੱਖਾਂਗਾ, ਭਾਰਤ ਦੀ ਸਰਬ ਸਮਰੱਥਾ ਅਤੇ ਅਖੰਡਤਾ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਰੱਖਾਂਗਾ ਅਤੇ ਅਹੁਦੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸੰਭਾਲਣ ਵਾਲਾ ਹਾਂ ਉਸ ਦੇ ਕਰਤੱਵਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਪੂਰਵਕ ਨਿਭਾਵਾਂਗਾ।
आपके राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा आज सदन की कार्रवाई के दौरान काला कुर्ता पहनकर आए, जिसकी फोटो राघव ने अपने ट्विटर अकाउंट पर साझा की है और साथ में लिखा है कि डबल इंजन वाली भाजपा सरकार के खिलाफ विरोध और मणिपुर के लोगों के साथ एकजुटता दिखाने के लिए आज संसद में काले कपड़े पहनकर आएंगे। ये पहला मौका नहीं है जब, जब राघव ने काला पहनकर अपना विरोध जताया हो। लोकसभा से जब राहुल गांधी की सदस्यता रद्द की गई थी, तब विपक्षी दलों के सांसदों ने सोमवार 27 मार्च को काले कपड़े पहनकर विरोध किया था। इस विरोध में आप सहित 17 विपक्षी दलों ने विरोध किया था। मणिपुर में दो महिलाओं को निर्वस्त्र कर घुमाने की घटना ने देश को शर्मसार कर दिया है। वहीं इस मुद्दे पर विपक्ष लगातार राज्य और केंद्र सरकार को घेर रही है। आप, आप सांसद ने पूछा है कि क्या सत्तारूढ़ बीजेपी अभी भी स्वीकार नहीं करेगी कि मणिपुर जल रहा है। अगर पाकिस्तान से लेकर कजाकिस्तान तक कहीं भी छोटा सा भूकंप आता है तो बीजेपी के मंत्री ट्वीट करते हैं, और जब मणिपुर जल रहा है तो इन लोगों को कोई चिंता ही नहीं है। मणिपुर की चीखें दुनिया के हर कोने तक पहुंच गई हैं, लेकिन दिल्ली में सत्ता के गलियारों तक नहीं।
इंसानियत को तार तार कर देने वाला, मानवता को तार तार कर देने वाला एक बेहद दर्दनाक वीडियो मणिपुर से सामने आया है। और उस वीडियो ने मुझे लगता है भारत देश की आत्मा को झंझोड़ के रख दिया है। दुख की बात यह है कि केंद्र में बैठी एक भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड बहुमत की सरकार इस बात को स्वीकारने के लिए भी राजी नहीं है कि मणिपुर जल रहा है। उस बात को स्वीकारने के लिए भी राजी नहीं है कि मणिपुर में सब कुछ ठीक नहीं है। और मैं पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी से कि क्या ये है हमारी 21वीं सदी का भारत? क्या ये है हमारा न्यू इंडिया? क्या ये वो भारत है जिसके विकास की गाथा प्रधानमंत्री जी विदेशों में जाकर गाते हैं? 38 दलों की एनडीए की बैठक हुई। मैं पूछना चाहता हूं कि क्या उन 38 दलों में से एक भी राजनीतिक दल ने या एक भी नेता ने आकर प्रधानमंत्री जी से पूछा कि मणिपुर क्यों जल रहा है? उन 38 में से बता रहे हैं कि 10 राजनीतिक दल तो नॉर्थ ईस्ट से आते हैं। क्या एक भी राजनीतिक दल ने प्रधानमंत्री जी से जाकर या बीजेपी के किसी भी जिम्मेदार नेता से ये नहीं पूछा कि मणिपुर क्यों जल रहा है? चुनावों के दौरान ये लोग कहा करते थे कि डबल इंजन की सरकार लाओ, राज्य में भी भाजपा, केंद्र में भी भाजपा, डबल सरकारें होंगी, डबल इंजन की सरकार चलेगी। आज भारत देश के लोगों को समझ में आया कि डबल इंजन का असली मतलब क्या है।
खबरों में आगे बढ़ेंगे। पंजाब में बाढ़ से बिगड़े हालात काबू नहीं आ रहे। हिमाचल प्रदेश में लगातार हो रही बारिश के कारण उज्ज दरिया उफान पर है। बुधवार को जम्मू कश्मीर की तरफ से दरिया में 2.50 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा गया। इससे बमियाल तक का इलाका बाढ़ की चपेट में आ गया। वहीं गुरदासपुर में मकोड़ा पतन पर हालात ठीक है। बुधवार को कुछ गांव के अंदर पानी जरूर आया, लेकिन रिहायशी स्थल सुरक्षित है। वहीं डेरा बाबा नानक के गांव धर्मकोट पतन में भी पानी घुस गया है। करतारपुर कॉरिडोर के पास जीरो लाइन तक पानी आ गया है।
कल के ही जेड़े ना हालात जेड़े पानी काफ़ी बढ़ा है और प्रशासन के साथ भी जहाँ हमारी बातचीत हो रही है समय समय अनुसार, और उन्होंने भी हमें को बोला है और इसका जो है जो भी मतलब इस फ्लड में जो भी लोग आते हैं उनके लिए रहने का और प्रबंध किया जाए जी। तो हमने
कितना पानी बढ़ चुका है फेंसिंग के पास?
हाँ जी, कल से आज काफ़ी बढ़ गया है। आज कॉरिडोर के पास जो पानी लग गया है ते जो थोड़ा खतरे की और बढ़ रहा है जी। तो कोई हम तो श्रोमणी कमेटी की ओर से हाँ जी संगतां के सहयोग ਦੇ ਨਾਲ हम गुरुद्वारा साहब में रिहाइश का कमरे का जब प्रबंध किया हुआ है और वहाँ लंगर पानी का भी जो प्रबंध किया हुआ है। जो
संगत जा रही है उस तरफ?
आप आज दो दिन हुए हैं, कोई संगत हमारे पास भी नहीं रुकी, अब भी मतलब रुकी रही, संगत नहीं जा रही जी।
तो पानी खतरे के ऊपर है जी। फेंसिंग, ये फेंसिंग कितने फुट की है जो डूबी हुई है?
ये तकरीबन पाँच फुट की फैंसी जो बताई जा रही है जी, ये जो डूबी हुई है। ठीक सर।
शुक्रिया जी।
बाढ़ के दौरान विदेश में छुट्टी मनाने के फोटो शेयर करने के बाद पूर्व क्रिकेटर और राज्यसभा सदस्य हरभजन सिंह भज्जी विपक्ष के निशाने पर आ गए थे। इसके बाद भज्जी ने सतलुज नदी के धुस्सी बांध का दौरा किया, जहां पर्यावरणविद और राज्यसभा सांसद संत बलबीर सिंह सीचेवाल की तरफ से बांध बांधने का काम चल रहा है। धुस्सी बांध पर भज्जी ने कहा कि कुछ लोग बाढ़ को राजनीतिक मुद्दा बना रहे हैं, जबकि ये मौका राजनीति करने का नहीं बल्कि सभी पीड़ितों की हर तरफ से मदद करने का है। उन्होंने संत सीचेवाल जी की प्रशंसा की और कहा कि बाढ़ की रात वे भी दो बजे तक बांध बचाने में लगे रहे। हरभजन सिंह ने बाढ़ पीड़ितों को हर संभव मदद करने का आश्वासन देते हुए कहा कि वे न केवल अपनी सांसद निधि से बल्कि अपने निजी धन से भी प्रभावित लोगों की मदद करने के लिए तैयार हैं। उन्होंने आलोचना करने वाले नेता पर निशाना साधा और कहा कि वे सिर्फ इसके लिए उनकी आलोचना कर रहे हैं कि वीडियो में उनकी फोटो खिंच जाए। अगली खबर हरियाणा से है। हरियाणा में बारिश होने को लेकर फिर मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। चार जिलों पंचकुला, अंबाला, कुरुक्षेत्र और यमुनानगर में भारी बारिश होने की चेतावनी दी गई है। खुद बाढ़ से जूझ रहे हरियाणा के प्राकृतिक आपदा से जूझ रहे हिमाचल प्रदेश के साथ पड़ोसी धर्म का पालन करते हुए हरियाणा के मुख्यमंत्री manoharlal ने हिमाचल प्रदेश के बाढ़ राहत कोष में पाँच करोड़ की धनराशि देने का फैसला किया है। हरियाणा देश का पहला राज्य है जिसने हिमाचल प्रदेश की मदद करने का के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया है। हरियाणा के रोहतक की सुनारिया जेल में रेप और हत्या जैसे जघन्य मामलों में सजा काट रहे डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख Gurmeet Ram Rahim को एक बार फिर 30 दिन की पेरोल दी गई है। इस दौरान 30 दिन की समय सीमा में राम रहीम सिरसा स्थित डेरा सच्चा सौदा के हेडक्वार्टर पर जाने पर पूरी तरह से उन पर पाबंदी रहेगी और पहले की तरह उसे उत्तर प्रदेश के बागपत के बरनावा आश्रम में ही अपनी पेरोल का वक्त काटना पड़ेगा। इस दौरान राम रहीम स्थानीय पुलिस के संपर्क में रहेंगे।
हरियाणा के रोहतक की सुनारिया जेल में रेप और हत्या जैसे संगीन मामलों में उम्र कैद की सजा काट रहे डेरा सच्चा सौदा प्रमुख Gurmeet Ram Rahim को एक बार फिर से पेरोल दे दी गई है। Gurmeet Ram Rahim को पिछले ढाई साल के अपने सजा के कार्यकाल के दौरान ये सातवीं बार पेरोल मिली है। अभी हालांकि वो जेल में 30 दिन के बाद वापस लौट आएगा, 30 दिन की पेरोल का ये वक्त है, लेकिन जो लगातार पेरोल मिलती रही है Gurmeet Ram Rahim को, उसको लेकर सवाल उठते रहे हैं। हरियाणा सरकार ये दलील देती रही है कि ये सब कुछ नियम के मुताबिक हो रहा है। डेरा सच्चा सौदा की जो मैनेजमेंट है उसकी तरफ से बयान आता रहा है कि इस पूरे मामले पर बेवजह विवाद खड़ा किया जाता है और जब भी गुरमीत राम रहीम को पेरोल मिली है तो वो नियम के आधार पर मिली है। लेकिन एक बड़ी बात यह है कि ऐसा पहली बार होगा जब गुरमीत राम रहीम रोहतक की सुनारिया जेल से बाहर अपना जन्मदिन मनाने वाला है। जब से उसको सज़ा मिली है तब से ऐसा कोई मौका नहीं आया है कि वो अपने जन्मदिन यानी 15 अगस्त के मौके पर जेल से बाहर आया हो, लेकिन इस बार वो अपना जन्मदिन जेल से बाहर मनाएगा। हालांकि डेरा सच्चा सौदा का जो हेडक्वार्टर है हरियाणा के सिरसा में, वहां पर उसके जाने पर पाबंदी लगाई गई है। 30 दिन का जो पेरोल का वक्त है वो गुरमीत राम रहीम उत्तर प्रदेश के बागपत के बरनावा में जो डेरा सच्चा सौदा का आश्रम है वहां पर बिताएगा। वहां पर तमाम इंतजाम किए गए हैं।
खबरों में आगे बढ़ेंगे। भारतीय जनता पार्टी के सांसद और भारतीय कुश्ती महासंघ के पूर्व अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह को आज दिल्ली की अदालत से बड़ी राहत मिली है। दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने पहलवानों की शिकायतों के आधार पर दर्ज यौन उत्पीड़न मामले में बीजेपी सांसद को जमानत दे दी है। राउज एवेन्यू कोर्ट ने बृजभूषण शरण सिंह को जमानत के साथ कई शर्तें भी लगाई हैं। दिल्ली की अदालत ने बृजभूषण शरण सिंह के साथ महासंघ के सहायक सचिव विनोद तोमर सिंह को नियमित जमानत दी है। दोनों को पच्चीस पच्चीस हजार रुपए के निजी जमानत मुचलके पर जमानत दी गई है। हिमाचल में बारिश और बाढ़ से हुए नुकसान पर कैबिनेट मंत्री जगत सिंह नेगी का एक बयान सामने आया है। नेगी ने बताया कि हिमाचल में बाढ़ से हुए नुकसान का आकलन करने केंद्र की तीन टीमें हिमाचल का सर्वे करेंगी। नेगी ने बताया कि अभी तक प्रदेश में 4500 करोड़ का नुकसान का आकलन किया गया है। हिमाचल के कई इलाकों में अभी भी बारिश हो, हो सकती है और बीते दिन लाहौल में स्नोफॉल की खबर आई थी, जिसे देखते हुए प्रशासन ने वहां फंसे लोगों की मदद करने की कोशिश की है।
अभी पिछले 24 घंटों में पांच और लोगों की जो है जान इस बा, बारिशों के कारण हुई है। अब टोटल ह्यूमन लॉस जो है 130 हो गया है। इंजर्ड की संख्या भी बढ़ गई है। ये भी जो है अभी तक जो इंजर्ड है वो 153 के करीब हो गए हैं। और हाउसेस का नंबर जो डैमेज है वो भी अब बढ़कर जो है पाँच सौ बहत्तर के करीब हो गए हैं। और जो हाउसेस पार्शली डैमेज है वो 4703 के करीब है। शॉप्स की भी अब नंबर्स बढ़ गए हैं, 148 हो गए हैं। और काउ शेड्स एक हज़ार ये जो बारह सौ छियासी के करीब हो गए हैं। और इस तरह से हमारा जो टोटल मॉनेटरी अगर उसमें देखें लॉस तो ये अड़तालीस सौ से अड़तालीस सौ करोड़ से ऊपर हो गया है।
सेंट्रल गवर्नमेंट से जो टीम हिमाचल में बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों का दौरा करने आए हैं, उनकी दो टीमें हैं। एक टीम जो है हमारे मंडी से मनाली तक है, इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट के चार ऑफिसर्स हैं, इसमें हमारे स्टेट के तीन ऑफिसर्स इनको अकम्पनी कर रहे हैं, जिसमें हमारे डिज़ास्टर मैनेजमेंट के जो हमारे यहाँ पर जिनके पास चार्ज है इसका, वो साथ में है। और टीम बी में जो है, जो सोलन, शिमला और किन्नौर में जाना है, उसमें भी सेंट्रल गवर्नमेंट के चार लोग हैं और साथ में स्टेट गवर्नमेंट के भी इसमें अधिकारी नियुक्त किए गए हैं ताकि इनको जो है इन बाढ़ग्रस्त क्षेत्रों में दौरा करा सकें।
मणिपुर घटना पर तमाम नेताओं के बयान सामने आ रहे हैं। आज पीएम मोदी ने भी इस घटना का जिक्र करते हुए कहा कि इस पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। वहीं केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने भी इस घटना की निंदा करते हुए जांच की बात कही और कहा कि सरकार मणिपुर के मामले में चर्चा के लिए पूरी तरह से तैयार है।
माननीय प्रधानमंत्री जी ने दो महिलाओं के साथ जिस तरह का व्यवहार और अत्याचार हुआ, उसकी घोर निंदा भी की है और कड़े शब्दों में कहा है कि कोई भी हो, कितने भी हो, उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए और ऐसी घटनाएं देश को शर्मसार करती हैं। उन्होंने ये भी कहा कि चाहे राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो, मणिपुर हो, कोई भी राज्य हो, महिलाओं के साथ अपराध कहीं पर हो, उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि विपक्षी दल इसको राजनीति के रूप में देखते हैं, राजनीति करना चाहते हैं। हमने सदनों में कहा कि हम चर्चा के लिए तैयार हैं, लेकिन विपक्ष चर्चा से भागना चाह रहा है।
खबरों के सिलसिले में आज बस इतना ही। अपने राज्य से जुड़ी हर खबर के लिए आप देखते रहिए TV nine Punjab, Haryana, Himachal और जुड़े रहिए Evening News लाइव के साथ। नमस्कार।